तो कैसे हो सब, उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया हो गया। देखो यार, ये वीडियो चालू होने से पहले ही बोल रहा हूँ, ये वीडियो को या तो आप अपने प्लेलिस्ट में ऐड करके रखो या तो सब्सक्राइब ठोक के नाम रख लो चैनल को, चैनल का नाम याद रख लो Mr Programmer Piyush Ahuja, क्योंकि ये वीडियो जो है पूरा टेस्ट आप ही लोग ऑडियंस करेंगी टेस्ट, ठीक है, कि ये काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। और मेरा काम है यार, मैं ढूंढ के निकाल दिया, ठीक है, ये ट्रिक है, आप भी पढ़ सकते थे वैसे, लेकिन ये कहीं यूट्यूब पे नहीं था इसलिए मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। तो आज का जो टॉपिक है वो है invalid click को हम लोग ब्लॉगर में कैसे प्रोटेक्ट करें, ठीक है। तो बहुत सारे लोग हैं जो परेशान होते हैं अपने गूगल एडसेंस से, ठीक है, और वो लोग थोड़ा सा मतलब प्रोटेक्ट करना चाहते हैं अपनी ब्लॉगर को, ठीक है, गूगल एडसेंस को मेनली कहूँ तो। तो देखो यार, रिस्क तो होता है, अगर आपने अपनी वेबसाइट कहीं रिवील कर दिया ना तो आते हैं लोग जो <laughs> invalid click करते हैं, इसलिए मैं भी अपनी वेबसाइट पे गूगल के एड्स नहीं लगाया हूँ, समझ सकते हो यार, ये लोग सब जगह मिलेंगे आपको, ठीक है। तो मैं भी जिस दिन WordPress पे शिफ्ट करूँगा उस दिन आसानी से वो प्लगइन इंस्टॉल कर लूँगा, या मैं देखता हूँ ये कोड काम करेगा तो डेफिनेटली हम इसी को यूज़ करूँगा, ठीक है। तो कोड क्या है ये देख लेते हैं। तो ये कोड है, ठीक है, कोड की आ, मैं कोड नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। ये एडिटेबल कोड है बिल्कुल, और एक और कोड है डायरेक्ट कोड, दोनों में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं वेबसाइट के हिसाब से। थोड़ा सा इसके डिटेल हम लोग पढ़ लेते हैं कि ये काम कैसे करती है, और ठीक है, तो इसके बारे में आर्टिकल लिखा हुआ है, ये आर्टिकल लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इन लोग बताएं कि एडसेंस को आप invalid click से कैसे बचा सकते हैं, और ये मेरे को वीडियो शायद नहीं मिली कहीं भी, मैंने ढूंढ रहा था, ठीक है, लेकिन इसके बारे में कोई जिक्र नहीं था, ठीक है। तो एडसेंस को बचाने के लिए पहली बात तो एक मेथड सबको पता है कि invalid click activity का फॉर्म हो, फॉर्म होता है, ठीक है। तो अगर मैं लिखूंगा ना invalid click activity Google ads, तो सबको पता है कि यार उसमें एक फॉर्म होता है, एक कॉन्टैक्ट फॉर्म होता है कि आप उसको भी भर दोगे तो कुछ हो सकता है, लेकिन जनरली उससे कुछ होता नहीं है, मैनुअली हमको प्रोटेक्ट करना पड़ता है। और ब्लॉगर में बहुत खतरा है यार, कोई भी एक बार घुसेगा क्लिक मार देगा आपकी तो एडसेंस ख़त्म हो जाती है एक बार में, ठीक है। तो इसलिए कई लोग डरते हैं अपनी वेबसाइट्स को डायरेक्ट रिवील करने में, ओके। तो इस स्क्रिप्ट के हिसाब से आपको स्क्रिप्ट जो है हेड या बॉडी के अंदर लगानी है। तो ऑफ कोर्स ही बात है हम लोग इसको बॉडी में लगाएंगे, ठीक है, ताकि ये लास्ट में लोड हो। स्क्रिप्ट क्या है, स्क्रिप्ट जितना लास्ट में लोड होगी ना उतना फ़ायदा है, क्योंकि एड्स जो है वो एसिंक होती है। एसिंक मतलब जब आपके कंटेंट लोड होते हैं तब तब वो एड्स भी सिंक होना चालू हो जाती है। तो आप अपने ब्लॉगर के थीम में जाएंगे, तो यहाँ पर मैं एक ब्लॉग डेमो था, ठीक है यार, लाइट स्पॉट थीम को यूज़ कर लेता हूँ।
ठीक है, ये कोड भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ और मेरे ख्याल से कोड तो पेस्ट नहीं होगा, एक टी एक्स टी फाइल डाल दूंगा क्योंकि ये कोड सपोर्ट नहीं करता यूट्यूब, ये ब्रैकेट्स, ये वाले ब्रैकेट्स क्यों यूट्यूब कम्युनिटी की जाने सपोर्ट क्यों नहीं करती, बट चलिए ठीक है। आपको एडिट एज एच टी एम एल करना है और ये कोड को सिंपली आपको कॉपी करना है, है ना। और यहाँ पर क्या लिखा है कि आप पढ़ लीजिए, save the code and enjoy लिखा है। और यहाँ पर देखिए कुछ लिखा है, ये clicks जो लिखा है यानी आप कितना क्लिक अलाउ कर रहे हैं सामने वाले यूजर को ऐड में क्लिक करने के लिए, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक या दो, ठीक है, क्योंकि यार क्या पता कोई सही में ज़्यादा दो बार दो लिख देना चलो क्लिक में, ठीक है, क्लिक में दो रहना चाहिए। इंटरवल जो है वो मिली सेकेंड्स में, यानी तेईस सौ मिली सेकेंड्स को हमको देखना पड़ेगा ये कितना होता है इन सेकेंड्स, इन मिनट्स, तेईस सौ मिली सेकेंड्स। जस्ट अ सेकेंड ना, क्या एक हाथ में माइक है ना इसलिए ऐसा हो रहा है। और याद से वीडियोस को प्लीज़ डाल देना अपने प्लेलिस्ट में ताकि आप लोग को ही रिप्लाई देना है, ठीक है। तो हमको तेईस सौ मतलब ये तो बहुत कम हो गया, हमको तीन मिनट भी नहीं, हमको चाहिए थर्टी एट मिनट भी नहीं, इतना चल, या इसको कर लेता हूँ डायरेक्ट मैं मिनट्स को ही सेट कर देता हूँ। तो सिक्सटी मिनट्स होते हैं एक दिन में, सिक्सटी इंटू ट्वेंटी फोर कर लेते हैं तो सिक्स फाइव चले थर्टी भी चल जाएगा, तो थ्री थाउजेंड मिनट्स ही सेट करेंगे हम लोग। और ये बहुत ज़्यादा हो गया <laughs> तो कोई नहीं, ठीक है। इतना जो है हम लोग इसको सेट कर लेते हैं मिली सेकेंड्स, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा होता है I know, but हमको रिस्ट्रिक्शंस तो लगाने ही पड़ेंगे क्योंकि तेईस सौ मिली सेकेंड्स तो बहुत कम हो गया, ठीक है। तो बहुत कम ड्यूरेशन के लिए उसकी एड्स ब्लॉक होगी, ठीक है। तो हमको थोड़ा सा तो ज़्यादा ही चाहिए, ठीक है, लगभग आधे एक घंटे तो ब्लॉक रहेगी, ताकि तब तक हम लोग अपना एड्स को देख के ठीक भी कर लें, ठीक है। तो सिंपल सा आइडियोलॉजी है, फिफ्टी थाउजेंड रखेंगे हम लोग ताकि एक घंटे तक के वो invalid click और ना कर पाए जो भी है, ठीक है। क्योंकि एक घंटे में मेरे ख्याल से एक घंटे बीस मिनट में आप लोग जनरली खोल लेते हैं हम लोग, या और बढ़ाना चाहे तो एट थर्टी कर लेते हैं मैक्सिमम, ठीक है। तो ये कितना हो गया आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा, एट थर्टी मिनट्स बहुत होते हैं कोई ब्लॉक कर रहे हैं, या आपकी मर्जी है। टोटल मैं फिर से बोल रहा हूँ आपको कितना रखना है, आप चाहें तो फोर सिक्सटी मिनट्स एंड सिक्स, ठीक है, तो दस घंटे ही ब्लॉक करते हैं, चलो छोड़ो। ये वैल्यू को आपको कॉपी करना है, ठीक है, और देख लीजिएगा आपको कितना सेट करना है, आपको ये लिखना है मिली सेकेंड्स इंटू मिनट्स एंड ये सेट कर लेना। इस पार्ट को कॉपी करने के बाद आपको ये इंटरवल से रिप्लेस कर देना है। तो मैंने नोटपैड में इसको सेव करके रखा है, तो मैं आपको यही वाली वैल्यू दूंगा जो आ, ये वाली वैल्यू दूंगा इंटरवल की, ठीक है। आप चाहें तो या तो आपको यही वैल्यू दे देता हूँ, आपको रिप्लेस कर लेना है और clicks को आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। अब पेस्ट कहाँ करना है कोड को ये देख लेते हैं। तो आपको सिंपली इसको कॉपी करना है और अपने एच टी एम एल में आने के बाद एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। तो ये एच टी एम एल कोड है, इसमें सबसे नीचे आना है आपको, और जो ये बॉडी टैग आपकी एंड हो रही होगी ना, आप चाहें तो ऐसे फाइंड कर सकते हैं स्लैश बॉडी, ठीक है, तो आपको भी ये कोड मिल जाएगा। और जो लास्ट में ही होता है जनरली सबसे, यहाँ पर एंड हो रही है, आपको यहाँ आके पेस्ट कर देना वो स्क्रिप्ट को, ठीक है, और जस्ट आपको सेव में क्लिक कर देना है। अब देखिए ये मेरे एंड से ट्राइड एंड टेस्टेड नहीं है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, ये आपको इसलिए बोल रहा हूँ वीडियो सेव करने के लिए क्योंकि आपको टेस्ट करके नीचे कमेंट में बताना है कि ये काम कर रही है कि नहीं, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पर इन्होंने लिखा है you can change change the values, तो इंटरवल और clicks की वैल्यूज तो मैं आपको बता दी, आपको चेंज कर लेनी है, ठीक है। और ये कैसे काम करता है, तो यहाँ पर लिखा है ओरिजिनल सोर्स कोड इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, तो ये हमको अभी उससे नहीं देखना है। तो यहाँ पर लिखा है this code is tested successfully by developer, ठीक है, तो इसलिए मैं आपको ये स्क्रिप्ट दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये है how to protect AdSense, ठीक है। ये कोड भी मैं आपको दूंगा, लेकिन आपको कॉपी या एडिटेबल स्क्रिप्ट करनी है, ओके। और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके लिए काम करी है कि नहीं, ठीक है। और फिर एक और चीज़ है, आपको फॉर्म भी होता है, आप चाहें तो इसको भी भर सकते हैं invalid click की। अगर एक्टिविटी हो चुकी है और आप तब ये वीडियो देख रहे हैं, तब आपको सिंपली मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म दे रहा हूँ, आप उसको भी भर दीजिए, तो आपका काम वहाँ से हो जाएगा। और नहीं हुई है invalid click activity, आपको ये ट्राई करना है तो ज़रूर से करके सबको बता दे कि ये काम करेगी नहीं, मेरे को भी पता चल जाएगा, ओके। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, होप करता हूँ आप सब्सक्राइब या सेव कर लिए होंगे वीडियो को, ठीक है। सब्सक्राइब करना है नहीं करना है वो आपके ऊपर है, लेकिन यार वीडियो प्लीज़ सेव करना ताकि आप कमेंट कर सकें, ठीक है। यार नाम याद रख लेना चैनल का, इतना भी चल जाएगा, बहुत होगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।